Hello friends, welcome to my YouTube channel study board plus with Prashant. Friends, learning in PLC में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो फ्रेंड, आज की वीडियो में हम एक और PLC Program के साथ आ चुके हैं, जिसका क्वेश्चन आप साइड में देख सकते हैं फ्रेंड। तो before going on the question friends, मैं बताना चाहूँगा जो हमने पिछली वीडियो में प्रोग्राम देखा था वो PLC का one of the most important program था, that is holding in PLC program. और हमने इसको पूरा ड्रॉ करके देखा था और उसके हमने टेस्ट किया था कैसे ये काम करेगा। तो फ्रेंड, इस वीडियो को मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप जरूर चेक करना, because इस वीडियो में मैंने बताया था किस तरह के इंस्ट्रक्शंस हम यूज़ करते हैं PLC में, जैसे अगर पैरेलल लैच है तो हम कैसे उसको यूज़ करेंगे ड्रैग करके। साथ ही मैंने यही बताया था फ्रेंड इस वीडियो में, हम जो भी आगे नेक्स्ट प्रोग्राम होंगे उसके अंदर सिंपल एड्रेसिंग का फंडा यूज़ करेंगे, जो डिटेल एड्रेसिंग होती है हम उसको यूज़ नहीं करेंगे। सारे रीजन्स मैंने बताए हुए हैं, इस वीडियो को आप जरूर चेक करना। तो आइए फ्रेंड, हम सेकंड प्रोग्राम देखते हैं। तो सबसे पहले हम प्रोग्राम को समझेंगे फ्रेंड। प्रोग्राम क्या कह रहा है फ्रेंड, कोई इनपुट है, इनपुट जीरो, जब हम इसको प्रेस करेंगे तो आउटपुट जीरो और आउटपुट वन हमारा ऑन हो जाएगा। उसके बाद हमारा एक और इनपुट है, इनपुट वन, जब हम इसको प्रेस करेंगे तो हमारा आउटपुट जीरो ऑन हो जाएगा और आउटपुट टू भी ऑन हो जाएगा। और लास्ट में अगर हम आई इनपुट सेकंड जो इनपुट टू है इसको जैसे हम प्रेस करेंगे तो हमारे सारे आउटपुट जीरो हो या वन हो या टू सब क्लोज हो जाएंगे। ये हमें बनाना है by the concept of holding. Friend, input आपके कुछ भी हो सकते हैं, push button one, push button two, push button three. मान लीजिए आपका आउटपुट होता मोटर, आउटपुट वन होता कोई रेड लैंप, आउटपुट टू होता आपका ग्रीन लैंप, तो कुछ भी हो सकते हैं। तो मैंने उनको हटा के सीधे आउटपुट और इनपुट के फॉर्म में ले लिया, क्योंकि हमें अभी प्रोग्रामिंग समझनी है ना कि आउटपुट और इनपुट। उसके ऊपर तो मैं वैसे भी एक वीडियो बना चुका हूँ। तो सबसे पहले आप जानते हो फ्रेंड, आपको क्या करना होता है, रेल तैयार करनी पड़ी, एक तैयार करते हैं हम वर्टिकल लाइन्स जिन्हें हम बोलते हैं। ये लीजिए फ्रेंड, मैं ड्रॉ कर ली रेल्स, यही होती है हमारी पावर लाइन्स। एक चीज़ बताना चाहूँगा फ्रेंड, अगर आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन या नॉलेज है PLC Program की तो आप वीडियो को स्टॉप कीजिए, पहले आप खुद प्रोग्राम ड्रॉ करके देखिए, उसके बाद चेक करना कि आपका प्रोग्राम सही है या नहीं। उससे क्या आपका कॉन्फिडेंस इंक्रीज होगा रिगार्डिंग प्रोग्रामिंग। तो फ्रेंड, हमारी ये पावर लाइन हमने डिजाइन कर ली। सबसे पहले हम ये वाली कंडीशन देखा करो फ्रेंड, जो ये कह रही है इनपुट टू से सारे कंडीशन हमारी ऑफ हो जाएंगी, ठीक है फ्रेंड। तो हमने क्या किया, यहाँ पे एक एनसी लगाया, क्योंकि ऑफ करने के लिए क्या हम यूज करेंगे एनसी, और इसकी एड्रेसिंग हमने कर दी इनपुट जीरो से टू। उसके बाद हमने इसी को आगे फॉरवर्ड किया। सबसे पहला जो हमारा पुश बटन था ये लगा दिया मैंने इनपुट जीरो से जीरो। तो प्रोग्राम हमारा क्या कह रहा है, जैसे ही मैं इसको प्रेस करूंगा तो हमारा आउटपुट ऑन हो जाएगा।
तो हम आउटपुट कहाँ लगाते हैं, राइट साइड पे, किस फॉर्म में, कॉइल के फॉर्म में। ये रहा आउटपुट और इसका हमने प्रोग्राम लिख दिया आउटपुट जीरो से जीरो। तो जैसे हम इसको प्रेस करेंगे तो हमारा आउटपुट ऑन हो जाएगा। मान लीजिए कोई मोटर है तो मोटर स्टार्ट हो जाएगी। अब इसे हमें होल्ड कराना है, क्योंकि ये तो क्या है फ्रेंड, पुश बटन के फॉर्म में है स्प्रिंग। तो होल्ड करने के लिए क्या करेंगे हम, वैसे मैं बता चुका हूँ डिटेल में अगर आपको देखना है, लेकिन इसमें शॉर्ट में बता देता हूँ। आउटपुट का ही एड्रेस हम पैरेलल में कनेक्ट कर देंगे इस इनपुट के। तो आउटपुट का एड्रेस मैंने लिया, पैरेलल में कनेक्ट कर दिया। पैरेलल कैसे लेंगे, ये इंस्ट्रक्शंस जो होते हैं वहां से हम पैरेलल लैच को ड्रैग करके सीधे कनेक्ट कर देंगे। कौन सा इंस्ट्रक्शन होगा आउटपुट का, आउटपुट जीरो से जीरो। ठीक है फ्रेंड, तो जैसे ही हम इसको प्रेस करूंगा ये आउटपुट ऑन हो जाएगा। इसके आउट ऑन होने से ये एन ओ एन सी बन जाएगा, आपकी पावर ऐसे निकल जाएगी। अब एक और चीज़ वो फ्रेंड बोल रहा है, वो क्या बोल रहा है, अगर मैं आउटपुट जीरो को ऑन करता हूँ, सॉरी इनपुट जीरो को, तो हमारा आउटपुट जीरो भी ऑन हो रहा है और आउटपुट वन भी ऑन हो रहा है। तो ठीक है, हम एक और ले लेते हैं फ्रेंड, ये ले लिया हमने। सबसे पहले हम वही लगाएंगे, क्या, इन, इनपुट जीरो से टू एन सी। क्या कह रहा है वो हमारा, ये वाला अगर हम प्रेस करेंगे तो आउटपुट वन भी ऑन होना चाहिए। तो फिर से हमने ऐसा अपना इनपुट लिखा, कौन सा, इनपुट जीरो से वन, सॉरी जीरो से जीरो, और हमारा आउटपुट कौन सा ऑन होना चाहिए, आउटपुट ऑन होना चाहिए हमारा आउटपुट वन। तो हमने लिख दिया आउटपुट जीरो से वन। थोड़ा कंफ्यूजिंग है because ये एड्रेसिंग के फॉर्म में, नहीं तो प्रोग्राम बहुत सिंपल है। ठीक है, अब इसको भी होल्ड कराना है। होल्ड कराने का क्या तरीका है, इसी का आउटपुट का एड्रेस हम यूज कर लेंगे एज इनपुट फॉर्म में। एनओ हमने लगाया और इसका हमने आप क्या लिख दिया एड्रेस, आउटपुट जीरो से वन। तो फ्रेंड अब देखिए क्या हो रहा है, जैसे ही मैं इसको प्रेस करूंगा इनपुट जीरो को, ये ऑन हो जाएगा, होल्डिंग से सप्लाई ऐसे जाते ही ऑन रहेगा। साथ ही हमने अगर इसको प्रेस किया तो वही एड्रेस इसका है, ये भी ऑन हो जाएगा, तो हमारा आउटपुट वन भी ऑन हो जाएगा, जीरो और वन दोनों। ठीक है, अब हमारा क्या बोल रहा है फ्रेंड, जैसे ही हम इनपुट वन को ऑन करते हैं, सेकंड कंडीशन आउटपुट जीरो ऑन हो जाएगा। तो देखना फ्रेंड, अब क्या हम एक गलती करने वाले हैं प्रोग्राम में। सबसे पहले हमें जैसे अभी तक जैसे हम बना रहे हैं उसी तरह से हम चलेंगे। तो क्या करेंगे, हम एक एनसी लगाएंगे, पेंसिल से बना रहा हूं मैं ताकि हम इसको रब कर सकें। ये तो किस लिए होगा, ऑफ करने के लिए। फिर हम लेंगे एक इनपुट, कौन सा इनपुट जीरो से वन, ठीक है फ्रेंड। और जीरो से वन लेने के बाद हम क्या कर देंगे, सीधे आउटपुट पे दे देंगे। आउटपुट कौन सा और हो रहा है, आउटपुट ये वाला जीरो से जीरो। फ्रेंड हमारा यहाँ पर अगर अब इस तरह से हम बनाएंगे तो हमारा प्रोग्राम गलत हो जाएगा। गलत क्यों होगा, एग्जीक्यूट ही नहीं हो पाएगा, क्योंकि पीएलसी के अंदर जब भी आप प्रोग्राम करेंगे एक चीज़ का ध्यान रखना, आउटपुट रिपीट नहीं होगा। रिपीट कैसे हो रहा है फ्रेंड, यही सेम एड्रेस का आउटपुट यहाँ भी है और यही सेम एड्रेस का आउटपुट यहाँ भी है, ऐसा पॉसिबल नहीं है। आपके मन में डाउट आएगा फ्रेंड, सर कि आपने यहाँ भी तो ऐसा ही आउटपुट रिपीट कर दिया। फ्रेंड मैंने एड्रेस रिपीट किया है, वो आउटपुट नहीं है। आउटपुट इस तरह कॉइल के फॉर्म में होगा, तो हमने एड्रेस रिपीट करके इनपुट के उसमें डाला हुआ है एनओ के। लेकिन अगर आप इस तरह से आउटपुट रिपीट कर दोगे तो देखो एरर क्यों आएगा। मान लो हमने इसको प्रेस किया इनपुट जीरो को, इस पर सप्लाई जाएगी, ये होल्ड होगा, सप्लाई आपकी ऐसे जाके इसको ऑन कर देगा। जैसे ये ऑन होगा ये भी ऑन हो जाएगा। लेकिन अगर हम गौर से देखें ये ऑन क्यों नहीं हो पाएगा, होना तो चाहिए क्यों एड्रेस एक ही है, पर यहाँ पे एनओ है, आगे सप्लाई नहीं जा पा रही, तो ये एरर जनरेट कर देगा। इसीलिए हमें बस एक चीज़ का ध्यान रखना है, कभी भी आउटपुट हमें रिपीट नहीं करना है इन पीएलसी। पीएलसी के अंदर आउटपुट कभी रिपीट नहीं होगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इनपुट वन सी हमें ऑन करना है, कौन सा, आउटपुट जीरो को। तो आउटपुट जीरो हमारे पास पहले से ही है, हम एक और पैरेलल लैच ले लेंगे। जैसे ये था पैरेलल लैच, ड्रैग करके हम एक और कनेक्ट कर देंगे यहाँ पे, ये लो। अब इसकी एड्रेसिंग दे दो फ्रेंड, एड्रेसिंग क्या है, इनपुट जीरो से वन। तो अगर आप इसको प्रेस करोगे ये ऑन हो जाएगा, और इसके लिए सेपरेट Holding नहीं दूंगा क्योंकि पहले से ही Holding है हमारे पास पैरेलल में, ये वाली। तो जैसे ये ऑन होगा ये भी ऑन हो जाएगा, तो आपकी सप्लाई ऐसे करके जाने लगेगी। इतना काम हो गया फ्रेंड हमारा। साथ में अब एक और चीज़ बोल रहा है, इनपुट वन को जैसे हम प्रेस करेंगे हमारा आउटपुट जीरो तो ऑन हो ही रहा है, साथ में आउटपुट टू भी ऑन हो रहा है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ऐसी सिंपल एक और ले लेंगे, पहले वो कनेक्ट करेंगे अपन जीरो से टू, और ये हमने ले लिया इनपुट जीरो से वन। इससे क्या ऑन हो रहा है हमारा आउटपुट जीरो से टू। सेम इसको भी हम Holding प्रोवाइड करा देंगे। Holding कौन से, आउटपुट का एड्रेस का, आउटपुट जीरो से टू की। तो फ्रेंड इस फॉर्म में हमारा पूरा प्रोग्राम कंप्लीट हो चुका है। तो जैसी लास्ट लाइन कौन सी होती है फ्रेंड, जो प्रोग्राम होता है इसको ध्यान रखना, प्रोग्राम के एंड में ये लैच जरूर आती है। तो यहाँ जगह नहीं है मेरे पास, तो आपको जैसे जब कंप्लीट हो जाएगा प्रोग्राम मान लीजिए लास्ट में आप इस तरह से इसे एंड कर देना, ई एन डी।
तो एक बार और देख लीजिए प्रोग्राम में क्या कर रहे हैं। जैसे अब इसको मैं प्रेस करूंगा इनपुट को, आउटपुट जीरो हमारा ऑन हो जाएगा, साथ ही आउटपुट वन भी ऑन हो जाएगा, क्योंकि ये भी एक हमारा एड्रेसिंग सेम है, ये दोनों हमारे ऑन हो जाएंगे। Holding हमने प्रोवाइड करी दी है। अब अगर हमें इनपुट वन प्रेस करना है तो आउटपुट दोबारा ऑन होना चाहिए, लेकिन मैंने बताया कभी भी आउटपुट रिपीट नहीं होंगे, इसीलिए हमने उसके पैरेलल में ही इसको कनेक्ट कर दिया कि जैसे आप इसको प्रेस करोगे इनपुट जीरो वन को, तो ऐसे करके सप्लाई जाएगी, इसे ऑन करेगी। अब सेपरेट Holding तो देंगे नहीं हम, इसी का एड्रेस हमने पहले ही दे रखा है पैरेलल में, तो ऐसे करके सप्लाई इस पर जाती रहेगी। और जो है ये वाला, ये वाला को जैसे ही प्रेस करोगे इनपुट टू को, तो सारे आपके ऑफ हो जाएंगे। कैसे हो जाएंगे? हमने हर किसी के साथ सीरीज में क्या कनेक्ट करा हुआ है, इनपुट जीरो से टू, तो जैसे आप इसको प्रेस करोगे एन सी एन ओ बन जाएगा, सारे एन ओ बन जाएंगे, तो आगे सप्लाई नहीं जा पाएगी। जैसे आप इसमें देखते थे यार कि देखो एन ओ के सीरीज में एन सी लगा हुआ है, प्रैक्टिकल जो हम वायरिंग करते हैं वही वायरिंग इसमें है, हर एन ओ के सीरीज में एन सी लगा हुआ है। तो जैसे आप एन सी को प्रेस कर दोगे, इस पावर लाइन से जो रेल है इस वाली पावर लाइन तक सप्लाई जा ही नहीं पाएगी। तो फ्रेंड ये हमारा प्रोग्राम कंप्लीट हो गया है। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। एक बार आप इसको खुद से ट्राई करना, अभी स्टार्ट ही हुआ है सीरीज तो थोड़ा कन्फ्यूजन आ सकती है एड्रेसिंग के फॉर्म में। और अगर आपको कमेंट भी देने हैं तो मान लीजिए आपका आउटपुट जीरो मान लो मोटर है, तो आप इसको मोटर लिख सकते हैं। अगर L N, L N battery P L C है, कंट्रोल एफ प्रेस करना आप, C T R F comment आ जाएगा। मान लो आउटपुट वन आपका रेड लैंप है, तो मैंने इस पर लिख दिया रेड लैंप। आउटपुट टू आपका मान लो क्या है, green lamp, G R W N green lamp हमने इसमें लिख दिया। मान लो इनपुट ये जो हमारा पुश बटन टू है, पुश बटन टू कमेंट कर दिया, तो सारे पुश बटन टू हो जाएंगे। इस तरह से हम कमेंट ही देते हैं फ्रेंड। तो आशा करता हूँ पूरी वीडियो समझ में आई होगी आपको। अगर कोई भी डाउट बचता है कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। And please don't forget to subscribe my channel. Thank you.